हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।
नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की चर्चा में हम लोग बातचीत करने वाले हैं NAMO BHARAT के बारे में। NAMO BHARAT यानी कि भारत की पहली रैपिड ट्रांजिट सिस्टम की शुरुआत की गई है और यह जो ट्रांजिट सिस्टम है यह रीजनल लेवल पर यानी कि क्षेत्रीय लेवल पर बहुत बड़ी भूमिका निभाने वाली है। यह ट्रांजिट सिस्टम एक रेलवे कनेक्टिविटी के तौर पर काम करेगी और इसी के संदर्भ में आज की चर्चा में हम लोग इससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण पहलुओं पर बातचीत करेंगे। आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं और समझते हैं इसमें क्या-क्या कुछ महत्वपूर्ण पक्ष शामिल हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप सामने देख रहे होंगे कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने आज देश के पहले rrts यानी कि रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम की शुरुआत की है और इसी का उद्घाटन इनके द्वारा किया गया है। यहाँ पर मैंने एक न्यूज भी पेश की है जिसमें लिखा हुआ है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने NAMO BHARAT की शुरुआत की है और यह भारत की पहली rrts यानी कि रीजनल रैपिड ट्रेन सिस्टम या फिर ट्रांजिट सिस्टम के तौर पर इसे समझ सकते हैं। इसके बारे में यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूं कि यह जो ट्रांजिट सिस्टम है यह आठ कॉरिडोर के तहत काम करेगा, है ना। और इन आठ कॉरिडोर्स में से पहले कॉरिडोर की शुरुआत, उसका उद्घाटन आज किया गया है, जिसे क्या नाम दिया गया है, दिल्ली गाजियाबाद मेरठ कॉरिडोर। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि ऐसे ही टोटल आठ कॉरिडोर्स हैं और यहां पर आप देख सकते हैं यह जो है दिल्ली है और दिल्ली से जुड़ा हुआ बाकी के जो सात कॉरिडोर्स हैं ये यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात इस तरीके से आप देख सकते हैं, है ना। इनका नाम आपको याद रखने की ज्यादा जरूरत नहीं है। आप यदि किसी क्षेत्र से बिलोंग करते होंगे, इन पार्टिकुलर क्षेत्र से यदि आप बिलोंग करते होंगे तो फिर आपके लिए फायदेमंद होगा। अदरवाइज केवल यह भी ध्यान रखना आपके लिए बहुत ही अ, सहज है कि ठीक है, आठ कॉरिडोर्स के माध्यम से यह प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है। ठीक है, यहां पर दो चीजें अहम है समझना, जानना। ये पहली बात ये कि आखिर जो यह एनसीआर के स्तर पर यह गतिविधि की जा रही है, नेशनल कैपिटल रीजन के स्तर पर यह गतिविधि की जा रही है, तो इसको लेकर के क्या कुछ, क्या कुछ पृष्ठभूमि रही थी। साथ ही यह भी समझना जरूरी है कि आखिर यह जो पहल की गई है रैपिड ट्रांजिट सिस्टम को लेकर के, इस पहल का क्या फायदा होने वाला है। ठीक है, तो इन दोनों पहलुओं को हम लोग एक-एक करके समझते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। देखो, मैं इसकी यदि पृष्ठभूमि के बारे में आपको बताऊं तो वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में, अंठानवे निन्यानवे में सबसे पहले इसको लेकर के बातचीत की शुरुआत की गई।
है ना। और इसके बाद दोस्तों होता यह है कि 2006 में इसको लेकर के पुनर्विचार किया गया कि इस तरीके के सिस्टम पर काम किया जाए या ना किया जाए, क्लियर, या फिर किस तरीके से इसे, इसको इफेक्टिव बनाया जाए, प्रभावशाली बनाया जाए। उसके बाद वर्ष 2013 में एनसीआरटीसी की स्थापना की गई, है ना। और यहीं से इस प्रोजेक्ट को लेकर के एक मोड़ दिखता है। ध्यान रखिएगा कि यह जो एनसीआरटीसी है इसका मतलब होता है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र परिवहन निगम, है ना। मैंने इसे हिंदी में लिख दिया है, यदि इसको अंग्रेजी में समझना चाहें तो इसका अंग्रेजी होगा national capital region transport corporation. इस निगम की स्थापना दोस्तों कंपनी एक्ट 2013 के माध्यम से की गई थी, है ना। और यह निगम किस मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है? तो यह निगम आवासीय और शहरी मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है, शहरी मामलों के मंत्रालय, है ना। देखो, मैंने इस निगम के बारे में आपको ब्रीफ में इसलिए बता दिया है कि कई बार किसी पार्टिकुलर संस्था के संदर्भ में सवाल पूछ दिया जाता है और चूंकि यह चर्चा में है अभी, इसलिए मैंने इसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ में आपको बता दिया है। ध्यान रखिएगा कि यह जो दोस्तों निगम है, यह निगम एक संयुक्त उद्यम के तौर पर काम कर रहा है, जिसको अंग्रेजी में आप जेवी यानी कि ज्वाइंट वेंचर की संज्ञा भी दे सकते हैं। अब देखो, जब ज्वाइंट वेंचर है तो यानी कि कम से कम दो लोग तो इसमें जुड़े होंगे, हाँ या ना। तो यहां पर केंद्र सरकार के साथ में बाकी के जो चार राज्य हैं वो हैं दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि हम यहां पर बात कर रहे हैं एनसीआर की, यानी नेशनल कैपिटल रीजन की। मैंने अभी आपको पीछे चित्र में भी दिखाया कि यह जो पूरा का पूरा क्षेत्र है यह एनसीआर के अंतर्गत आता है। एनसीआर के बारे में दोस्तों माना जाता है कि लगभग पचपन हजार वर्ग किलोमीटर में एनसीआर का विस्तार है, है ना। एनसीआर का विस्तार लगभग पचपन हजार वर्ग किलोमीटर।
है ना। और इसी संदर्भ में यह जो एनसीआरटीसी है, इसी क्षेत्र में आठ कॉरिडोर बनाने की योजना पर काम कर रहा है, है ना। अब आपके मन में सवाल ये उठ सकता है कि सर ये एनसीआर वाले रीजन में क्यों इस व्यवस्था को लाने की कवायद की जा रही है, है ना। इस व्यवस्था में जो विशेषताएं हैं उन विशेषताओं के बारे में तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन जो अहम मुद्दा है कि आखिर क्यों, आपके जहन में सवाल आना चाहिए। दरअसल दोस्तों यहां पर जो पहली आवश्यकता, पहली जो अपेक्षा यहां पर निकल के सामने आ रही है वो ये है कि एनसीआर में सार्वजनिक परिवहन पर बल, है ना। देखो आज के समय में, आज की यदि हम बात करें, वर्तमान की यदि हम बात करें, तो यदि आप में से कोई एनसीआर में रहता हो, एनसीआर का मतलब केवल दिल्ली ही नहीं बल्कि दिल्ली के आसपास का इलाका, है ना, जिसमें नोएडा भी आ जाता है, जिसमें गुड़गांव भी आ जाता है, जिसमें फरीदाबाद भी आ जाता है, है ना। तो ये जो एनसीआर का इलाका है, इस एनसीआर में या आप में से कोई भी यदि रहता है तो फिर उसे यदि डे टू डे दिल्ली और उसके आसपास के रीजन में अप डाउन यदि करना होता है तो उसके साथ मुश्किलों की भी एक स्थिति पनप सकती है कि वह कैसे ट्रैवल करे, है ना। मेट्रो से ट्रैवल करने में दिक्कत आ सकती है या फिर जो सड़क है सड़क से ट्रैवल करने में दिक-, दिक्कत आ सकती है, ट्रैफिक को लेकर के समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, है ना। और साथ ही इसमें जो एक महत्वपूर्ण चुनौती है वह यह है कि समय बहुत अधिक लगता है, है ना। मेट्रो से भी ट्रैवल करने में समय अपेक्षाकृत कम लगता है, लेकिन यदि जिस क्षेत्र में आप रहते हैं उधर यदि मेट्रो ट्रेन नहीं चलती है तो फिर आप कैसे वहां जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर इन सभी पहलुओं को मद्देनजर रखते हुए इस सेवा को, अ, प्राथमिकता दी गई है। और दूसरी बात यहाँ पर यह महत्वपूर्ण हो जाती है समझना कि मेट्रो की अपेक्षा, मेट्रो की अपेक्षा।
गति में अधिकता, है ना। जब हम मेट्रो ट्रेन की बात करते हैं दोस्तों तो इसके बारे में कहा जाता है कि मैक्सिमम जो इसकी गति निर्धारित की गई है वह है 100 किलोमीटर से लेकर के 120 किलोमीटर प्रति घंटा, है ना। लेकिन सामान्य तौर पर यह जो मेट्रो की गति मानी जाती है औसतन 100 किलोमीटर प्रति घंटा मानी जाती है। जबकि जब हम rrts की बात कर रहे हैं, रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम की बात कर रहे हैं, तो इसके अंतर्गत जो गति मानी गई है वह 180 किलोमीटर प्रति घंटा के माध्यम से इसको देखा गया है, है ना। यहां पर आप इसको समझ सकते हैं, देख सकते हैं कि 180 किलोमीटर प्रति घंटा का इसका डिजाइन स्पीड रखा गया है। और ऑपरेशनल स्पीड की यदि हम बात करें तो 107 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी ऑपरेशनल स्पीड रखी गई है, है ना। और एवरेज स्पीड की यदि हम बात करें तो यह 100 किलोमीटर प्रति घंटा रखी गई है, है ना। तो यहां पर इस मायने में जो मेट्रो की तुलना में इसकी गति है वह निश्चित तौर पर ज्यादा रहेगी। इसके साथ ही जो सड़क सड़क राजमार्ग पर भीड़ से छुटकारा, है ना। आप यदि सड़क या हाईवे के जरिए आप एक जगह से दूसरे जगह जा रहे हैं, एनसीआर वाले रीजन में जा रहे हैं, तो फिर आपको हो सकता है कि एक रश का सामना करना पड़ता हो, ट्रैफिक जाम का सामना करना पड़ता हो। उन परिस्थितियों में यह जो व्यवस्था है, यह व्यवस्था आपके लिए लाभकारी साबित हो सकती है। क्लियर? इसके अलावा जो सबसे बुनियादी यहाँ पर एक लाभ मिलने वाला है वह यह है कि कार्बन उत्सर्जन में कटौती, है ना। माना जा रहा है कि एक लाख से भी ज्यादा वाहनों की गतिशीलता पर रोकथाम संभव हो सकेगा। वहीं दूसरी तरफ अब देखो, जब एक लाख से भी अधिक गाड़ियां नहीं चलेंगी सड़क पर तो कार्बन उत्सर्जन की जो संभावना रहेगी वह ज्यादा रहेगी या कम रहेगी? कम रहेगी, है ना। तो ढाई लाख टन कार्बन उत्सर्जन में कटौती, और ये एक दिन में नहीं बल्कि प्रति साल, एक साल में ढाई लाख टन कार्बन उत्सर्जन में कटौती की संभावना इससे हो सकती है और यह निश्चित तौर पर पर्यावरण के दृष्टिकोण से लाभकारी हो सकता है, पर्यावरण के दृष्टिकोण से लाभकारी। मेरी बात समझ में आ रही है? तो इन गतिविधियों के आधार पर जो लाभ यहाँ पर हमें सामने दिख रहा है वह बहुत बड़े पैमाने पर, बहुत बड़े स्तर पर दिख रहा है और निश्चित तौर पर यह जो व्यवस्था है, यह व्यवस्था अपने आप में बहुत ही उपयोगी होने वाली है। इसके अलावा एक पक्ष और यहाँ पर मैं आपको बताऊं जो कि समझने की जरूरत है, इसके माध्यम से, इस प्रोजेक्ट के माध्यम से रोजगार सृजन को भी प्रोत्साहन मिलने की संभावना है, है ना। रोजगार सृजन को प्रोत्साहन, है ना। भाई सिंपल सी बात है कि आप यदि कहीं भी रहते हैं और आप जहां रहते हैं वहां से आपका कार्यस्थल, जहां पर आप जॉब करना चाह रहे हैं या फिर आप जॉब ढूंढ रहे हैं, और वह जो कार्यस्थल है, वह जो ऑफिस है, वहां से 50 किलोमीटर, 60 किलोमीटर, 80 किलोमीटर, 100 किलोमीटर दूर है, तो फिर आप ये को या तो वहां पर जाकर के रहना होगा या फिर आप वहां नौकरी नहीं कर पाएंगे, है ना। तो या तो एक काम कीजिए या तो दूसरा काम कीजिए, या तो आप वहां जाकर रहिए या फिर आप किसी और नौकरी की तलाश कीजिए, है ना। लेकिन यहाँ पर जब इस rrts की शुरुआत होगी तो यह जो एक अड़चन आती है लोगों के समक्ष, यह अड़चन भी दूर हो सकेगी और जो व्यक्ति है वह दूर बैठ दूर रहते हुए भी, अपना अपने घर रहते हुए भी और आसानी से ट्रैवल कर सकता है, है ना, क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा रहेगी। आपने कभी मेट्रो ट्रेन का सफ़र किया होगा, मेट्रो में यदि आपने कभी घूमा होगा तो दोस्तों मेट्रो ट्रेनें एक मिनट में आ जाती हैं, है ना। एक मेट्रो ट्रेन गई, दूसरी मेट्रो ट्रेन आ गई। तो जो फ्रीक्वेंसी है, इसी को यहाँ पर फ्रीक्वेंसी के तौर पर देखा जा रहा है। तो जो रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है यह इसी तरीके से काम करेगा। निश्चित तौर पर यह भारतीय रेल गाड़ी जिस तरीके से लंबे लंबे दूरी का सफ़र तय करती हैं, 1000 किलोमीटर, 1200 किलोमीटर, 1500 किलोमीटर, तो वह दूरी यह जो सिस्टम है यह सिस्टम तय नहीं करेगी। लेकिन कम दूरी की जो गतिविधियां, ये गतिविधियां इसके माध्यम से संपन्न की जाएंगी और इसमें फ्रीक्वेंसी के स्तर पर बहुत अधिक लाभ मिलने की संभावना है, है ना। तो उससे जो एक रोजगार की समस्या बनती है कि भाई भाई हम एनसीआर वाले रीजन में रह नहीं सकते, वहां पर हम रोजगार कर नहीं सकते, तो वह जो संभावना रहेगी वह संभावना समाप्त हो जाएगी। और साथ ही जो बाकी इस प्रोजेक्ट के माध्यम से अन्य जो लोग हैं जिनको रोजगार की अपेक्षा है, उन्हें इस प्रोजेक्ट में शामिल करके भी रोजगार उन्हें मुहैया करवाया जा सकता है, है ना। तो ये कुछ सकारात्मक पहल भी इसके माध्यम से होने की जो एक संभावना है वह संभावना यहाँ पर देखी जा रही है। तो आज की इस विशेष चर्चा में मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि किस तरीके से यह जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, यह जो ट्रांजिट सिस्टम है, यह जो ट्रेन सर्विस है, यह ट्रेन सर्विस अपनी भूमिका निभाएगा और भारत को और बेहतर तरीके से आगे बढ़ने में अपना योगदान देगा। और निश्चित तौर पर इसके माध्यम से जो कनेक्टिविटी की समस्या रहती है, जो एक एक्सेस की समस्या रहती है और जो एक दिक्कत महसूस होती है कई बार कि हम किस तरीके से अपनी कनेक्टिविटी एनसी एनसीआर के साथ में स्थापित करें, उस समस्या को आसानी से इसके जरिए सुलझाया जा सकता है, संवारा जा सकता है। आज की चर्चा अब हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। जाते जाते एक और महत्वपूर्ण सूचना मैं आपको दे दूं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 23 अक्टूबर से जो StudyIQ IAS टीम है इसके माध्यम से एक नए बैच की शुरुआत की जा रही है। यदि आप इस बैच का हिस्सा बनना चाहते हैं तो जल्दी से दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए इस बैच को आप ज्वाइन कीजिए। निश्चित तौर पर यह बैच आपके जीएस की कंप्लीट तैयारी के लिए बहुत ही फ्रूटफुल साबित साबित होने वाला है। और यदि आप इस कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो इनमें से किसी भी कोर्स का हिस्सा बन सकते हैं, जैसे सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम। इसमें 18 महीने, 30 महीने और 42 महीने की अवधि शामिल की गई है। इनमें से किसी भी कोर्स में आप एडमिशन ले सकते हैं। तो जल्द से जल्द इस कोर्स में ज्वाइन कीजिए। सुबह 8 बजे से 23 अक्टूबर से क्लासेज स्टार्ट हो जाएंगी। और यदि आप मुझसे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो फिर मेरा ये टेलीग्राम चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही आप मुझे इस मेल आईडी पर भी मेल कर सकते हैं। यहाँ पर आप कुछ भी अपना क्वेरी है, आप कुछ भी सवाल पूछना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी और महत्वपूर्ण टॉपिक में, किसी और महत्वपूर्ण प्रोग्राम में। तब तक अपना ख्याल रखिए। All the best.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।